क्या आप लोग भी कुछ इस तरह से किसी भी फ़ोन को wirelessly यूज करना चाहते हैं? जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं फ़ोन को टच भी नहीं कर पा रहा हूँ, फिर भी उसे यूज कर पा रहा हूँ। और यहाँ तक कि मैं चाहूँ तो उसका व्हाट्सअप ओपन कर सकता हूँ, यहाँ तक कि कुछ चैट वगैरह ओपन कर सकता हूँ और मैसेज तक भी यहाँ पे डिलीट कर सकता हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और गाइस इतना ही नहीं, आप लोग उस फ़ोन को सेटिंग को भी ना बहुत ईजिली कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो। इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जा रहे हैं। यहाँ पे यदि आप लोग पावर पावर ऑफ पे टैप करोगे तो उसका पावर ऑफ हो जाएगा। यहाँ तक कि जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, रोटेट स्क्रीन पे क्लिक करूंगा तो उस फ़ोन का स्क्रीन रोटेट हो जाएगा। और यदि आप लोग उस फ़ोन का bloatware अनइंस्टॉल करना चाहते हो, यानी कि सिस्टम ऐप वगैरह अनइंस्टॉल करना चाहते हो, तो आप लोग वो भी बहुत ईजिली अनइंस्टॉल कर पाओगे। तो आज की वीडियो ना बहुत ही ज़्यादा मस्त होने वाली है और आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिलेगा। और मैं आप लोगों को एक बात यह भी बता दूं कि वीडियो को ना आप लोग बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। यदि आप लोग वीडियो को कहीं भी स्किप कर देते हैं ना तो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होने वाला है। यदि आप लोगों को वीडियो नहीं देखना है तो अब भी मत देखिए, बाद में फिर से जब भी मन हो तो आप लोग देख सकते हैं, लेकिन वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। और इंट्रो में भी मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, सीधे चलते वीडियो की तरफ लेकर। इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन में एक छोटी सी ऐप को इंस्टॉल करना होगा। तो उसे इंस्टॉल करने के लिए आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पे Doublemind tech सर्च कर लेना है। यहाँ पे पहली वेबसाइट पे आपको क्लिक कर लेना है। ओके, यहाँ पे आपको पहले पोस्ट ही देखने को मिल जाएगी Bugjaeger, या तो फिर यहाँ पे आप लोग सर्च करेंगे तो ये वाली पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना, यहाँ पे आपको एक टाइमर चलता हुआ नजर आएगा। जैसे कि टाइमर कंप्लीट होगा ना तो आप लोग बहुत ईजिली इस ऐप को डाउनलोड कर पाएंगे। ओके, मैंने अपने फ़ोन में ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हुआ है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको थोड़ा ध्यान देना है। आप लोग जिस भी फ़ोन को wirelessly यूज करना चाहते हैं, सिंपली आपको वो वाला फ़ोन ले लेना है और वो वाला फ़ोन और आपका वाला फ़ोन, दोनों फ़ोन को सेम वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लेना है। मेरा बोलने का मतलब ये हुआ कि आप लोग किसी का भी हॉटस्पॉट, कोई अलग फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन कर लीजिए और उस हॉटस्पॉट के साथ दोनों mobile के वाईफाई को कनेक्ट कर लीजिए। ओके, देख सकते हैं ये भी वाईफाई है और इसका भी वाईफाई ऑन है और मेरा कनेक्टेड है। अब आपको क्या करना है, उस फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। तो चलिए सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद इसका आपको डेवलपर ऑप्शन ऑन करना होगा। तो अबाउट फ़ोन के सेक्शन में आते हैं, यहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ये वाला बिल्ड नंबर। आप लोग छः से सात बार टैप करेंगे तो ये आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। फिर से बैक आते हैं, ओके, और यहाँ से सिस्टम में आते हैं, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन। सभी फ़ोन के मतलब थोड़े अलग अलग होते हैं तो आप लोग थोड़ा सा चेक कर सकते हैं। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन में आ जाते हैं और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एक वायरलेस डिबगिंग का ऑप्शन। ओके, थोड़ा सा नीचे यहाँ पे देखते हैं। ओके, यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वायरलेस डिबगिंग, ये वाला ऑप्शन आपका डिसेबल रहेगा, सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। अब यहाँ पे बहुत ही लोगों के फ़ोन में ये वायरलेस डिबगिंग का ऑप्शन नहीं होगा, तो आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। आप लोग सिंपली यूएसबी का भी यूज कर सकते हैं। यूएसबी डिबगिंग को यूज करेंगे तो आपको डाटा cable को दोनों फ़ोन के साथ कनेक्ट करना होगा। ओके, बट यहाँ पे मैं बता रहा हूँ वायरलेस आप लोग कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे वायरलेस डिबगिंग वाले ऑप्शन को ऑन करेंगे और इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा pair device with pairing code, ये वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा वाईफाई पेयरिंग कोड, यहाँ पे आईपी एड्रेस और पोर्ट। अब यहाँ पे एक बात आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो कॉलम के पहले का है यानी कि एक सौ बिरानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट वन पॉइंट टू, ये जो है ये आपका आईपी एड्रेस है और ये कॉलम का बाद जो है चालीस छः सौ सात, ये आपका पोर्ट नंबर है। ओके, अब आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है। अब आपको अपने फ़ोन में क्या करना है, Bugjaeger app को ओपन कर लेना है। यहाँ पे सारे परमिशन मैं दे देता हूँ और यहाँ पे ये जो प्लग वाला आइकन है सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो पेयर का ऑप्शन है ये पेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको आईपी एड्रेस फिल करना है। तो यहाँ पे हमारा आईपी एड्रेस क्या है, एक सौ बिरानवे डॉट एक सौ अड़सठ dot one point two, okay one point two, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और हमारा पोर्ट नंबर है उसके बाद का है, कॉलम के बाद का, तो पोर्ट नंबर है हमारा चालीस छः सौ सात। ओके, और यहाँ पे इंटर पेयरिंग कोड, हमारा पेयरिंग कोड ये ऊपर वाला रहा है बारह पचहत्तर इकतालीस। ओके ओके, यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, पेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा कनेक्ट का ऑप्शन। यदि यहाँ से कनेक्ट का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको टेंशन नहीं लेना है। यदि आपका ऐसे होम पे आ गया है तो फिर से यहाँ पे प्लग वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको कनेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे एक ऊपर में देखने को मिल जाएगा आपको आईपी एड्रेस एंड पोर्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आईपी एड्रेस एक सौ बिरानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट वन पॉइंट टू है। ओके, और यहाँ पे हमारा जो पोर्ट है वो तैंतालीस दो सौ तिरपन है। ओके, दोनों एकदम से सही है। अब यहाँ पे से सिंपली कनेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। थोड़ा टाइम लेगा और ये आपका कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ओके, थोड़ा टाइम लेता है। और यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए ना तो प्लीज़ चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। गाइस यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे फेल टू कनेक्ट लिखा हुआ है, बट टेंशन नहीं लेना, ये आपका कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में ये ये शो हो चुका है। अब मैं इस फोन को बहुत इजीली wirelessly यूज कर सकता हूँ। तो चलिए मैं आप लोगों को इसे wirelessly यूज करके दिखाता हूँ कि आप लोग इस फोन को कैसे wirelessly यूज कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं इस फोन को ना ऐसे नॉर्मली रख देता हूँ। ओके, और इसके आ जाता हूँ यहाँ से होम स्क्रीन पे। ओके, यहाँ पे रोटेट हो गया। यहाँ से चाहूँ तो मैं रोटेट वगैरह ऑफ भी कर सकता हूँ। यहाँ पे आप लोग जैसा कि आप लोग देख, मैं दिखा देता हूँ रोटेट स्क्रीन। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा नॉर्मल आ गया है। यदि मैं स्क्रीन शेयर पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं उसका स्क्रीन आ गया। यहाँ से नॉर्मली ओपन हो गया। फिर से मैं बहुत ईजिली मतलब यूज कर पा रहा हूँ।
और यहाँ पे मैं आप लोगों को इसका bloatware वगैरह भी अनइंस्टॉल करके दिखाता हूँ कि आप लोग चाहो तो इसका सिस्टम ऐप को भी कैसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और गाइस इसमें ना आपको बहुत सारे features वगैरह देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप लोग directly power off on off कर सकते हो, बूट लोडर कर सकते हो, यदि यहाँ से T W R P recovery वगैरह इसमें इंस्टॉल कर सकते हो, बहुत सारे इसमें फंक्शंस हैं। ओके, तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ सिस्टम ऐप आपको कैसे अनइंस्टॉल करना है। तो सिस्टम ऐप अनइंस्टॉल करने के लिए ना आपको सबसे पहले क्या करना होगा, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा और यहाँ से पैकेज नेम व्यूअर 2.0 ये वाला जो ऐप्स है यहाँ पे देख, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसे सिंपली ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको देखना, देखने को मिल जाएगा, आप लोग जो भी सिस्टम ऐप को अनइंस्टॉल करना चाहते हैं यहाँ पे उसका पैकेज नेम देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं com dot my Airtel app, ये इसका पैकेज नेम है। और मैं सिस्टम ऐप तो अनइंस्टॉल नहीं करने वाला हूँ, बट आप लोग चाहो तो वो कर सकते हो। ओके, सेम प्रोसेस है। या अब आपको क्या करना है, यहाँ पे उसका पैकेज नेम को देख लेना अच्छे तरीके से और यहाँ से अपने Bugjaeger app में ये जो एरो दिख रहा है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ कमांड वगैरह रन करने होंगे। तो चलिए यहाँ पे जैसे मैं रन करता हूँ, इसके लिए आपको लिखना होगा पी एम अनइंस्टॉल। यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी यूज किया हुआ था। ओके, बैक आते हैं। यहाँ पे आपको ये वाला नोट ध्यान से रखना है, P M space uninstall space यहाँ पे डैश के फिर स्पेस, फिर यहाँ से आपको डबल डैश देना है, फिर यूजर, फिर स्पेस, फिर जीरो। ओके, अब आप लोग जिस भी ऐप को अनइंस्टॉल करना चाहते हैं, आपका जो भी सिस्टम ऐप्स है या फिर जो भी नॉर्मली ऐप है, सिंपली आपको उसका पैकेज नेम डाल देना है। जैसे एयरटेल का मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे लिखता हूँ com dot my Airtel, okay, यहाँ से ऐप, और यहाँ से मैं जैसे ही यहाँ पे इस पर क्लिक करूँगा ना, ये हमारा एयरटेल ऐप अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ, हमारे फ़ोन में एयरटेल, ये वाला एयरटेल ऐप है और यहाँ से मैं रन कर रहा हूँ। थोड़ा सा टाइम लगेगा, यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेस, और यहाँ से ये ऐप हमारा अनइंस्टॉल हो चुका है। और ठीक इसी तरह से आप लोग जो चाहो वो वाली सिस्टम ऐप को बहुत ईजिली ना आप लोग अनइंस्टॉल कर सकते हैं। गाइस यदि सच्ची बताओ तो यदि आपका फ्रेंड का फ़ोन का यदि कोई भी सिस्टम ऐप वगैरह आप लोग गलती से भी अनइंस्टॉल कर देते हैं ना, तो भाई उसकी फ़ोन के मतलब हालत ख़राब हो जाने वाली है। मैं लेकिन रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लोग कोई भी सिस्टम ऐप वगैरह अनइंस्टॉल करें यहाँ पे, क्योंकि कुछ भी ब्लूटूथ वगैरह या तो कुछ भी सिस्टम ऐप अनइंस्टॉल कर देते हैं तो बाद में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आप ही लोग को होने वाली है। और इस ऐप में और भी बहुत सारे आपको features वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जो कि मैं आप लोगों को नेक्स्ट video में इसके सारे के सारे और भी बहुत सारे features रिवील करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप लोग नीचे या कमेंट्स करके बताइएगा ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी। यदि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो एक प्यारा सा लाइक कीजिएगा जरूर से, और चैनल पे नहीं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये सब्सक्राइब तो आप लोग जरूर से कर ही दीजिएगा, क्योंकि जल्दी ना हंड्रेड के पूरे करने, तो सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पे ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि आप सभी को आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहे।
और मैं आप लोगों को एक बात यह भी बोल दूँ, बता दूँ कि इस वीडियो में यदि आप लोगों को कहीं भी कंफ्यूजन वगैरह हुआ हो तो आप लोग नीचे वो भी कमेंट कर सकते हैं, मैं उसे और भी अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। और इसी तरह से प्यार बनाए रखिएगा, सपोर्ट करते रहिएगा। और आप लोगों ने अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो जरूर से कीजिएगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.